नमस्कार, स्वागत है आपका primetv में और मैं हूं आपके साथ स्वप्निल यादव। वक्त हो चला है प्राइम उत्तर प्रदेश का, तो रुख करते हैं यूपी खबर की ओर, जहां लोकसभा चुनाव 2024 के मद्देनजर बीजेपी पूरी तरह से चुनावी रण में कूदने के लिए तैयार हो गई है। वहीं खास बात तो ये है कि pmmodi ने भी खुद को पूरी तरह झोंक दिया है। इसी कड़ी में शनिवार को pmmodi अपने संसदीय क्षेत्र वाराणसी पहुंचे। यहां उन्होंने मेगा रोड शो किया और फिर काशी विश्वनाथ में पूजा भी की। आपको बता दें कि pmmodi के स्वागत में गाजीपुर के प्रसिद्ध नृत्य के माध्यम से आकर्षण का केंद्र धोबिया नृत्य भी बना।
पीएम नरेंद्र मोदी वाराणसी लोकसभा से तीसरी बार प्रत्याशी बनाए गए हैं। उसके बाद ये प्रथम उनका आगमन है और कार्यकर्ताओं में आप देख सकते हैं बीजेपी का कितना जोश है, किस तरीके से सजाए गए हैं जगह जगह पुष्पमालाओं से, पुष्पों से वर्षा करने के लिए। कार्यकर्ताओं में देख सकते हैं किस तरीके का जोश है, लोग जगह जगह पे एकत्रित हो चुके हैं। इस वक्त हम मौजूद हैं वाराणसी के जहाँ पे आप देख सकते हैं किस तरीके से साज सज्जा किया गया है, तिरंगे और केसरिया से पूरा सजा हुआ है, बीजेपी के झंडे और कार्यकर्ता यहाँ पे मौजूद हैं और जानते हैं इन उत्साहित कार्यकर्ताओं से कि कितना जोश, कितना उमंग वाराणसी की जनता के अंदर। आपका नाम हम जानना चाहेंगे, आपका नाम क्या है? ओके, पीएम नरेंद्र मोदी तीसरी बार यहाँ से लोकसभा प्रत्याशी बने हैं, कितना जोश, कितना उमंग?
बनारस उत्साह बहुत है, पूरी बनारस उत्साह में एकदम भरपूर है। माननीय यशस्वी प्रधानमंत्री के लिए भारी से भारी मतों से उनको विजयी हम लोग बनाए। अब पूरे यूपी में कम से कम पूरे सीट 80 सीट हम लोग जीत के पूरा हासिल करें। अब पूरे लोकसभा में 450 के ऊपर सीट हम लोग भारतीय जनता पार्टी की तरफ से हम लोग विजयी हो।
विजयी होना है, उसके साथ साथ जो सीटों की बात की जा रही है, 400 पार का नारा दिया गया है, उस पर काफी फॉलो लोग कर रहे हैं। हमारे साथ और भी लोग मौजूद हैं यहाँ से, ये जानना चाहेंगे कि पहले अपने नाम किस तरीके का उत्साह है।
मैं विनय शादेजा, पार्षद व्यापार, पार्षद ढिढोरी महल, अध्यक्ष व्यापार मंडल अर्दली का।
देखिए जिस तरीके से जो जोश है, जो उमंग है यहाँ पे प्रधानमंत्री का स्वागत करने के लिए, तीसरी बार लोकसभा प्रत्याशी बने हैं, काफी बातें हैं यहाँ पे। पूर्वांचल की बातें की जाए तो काफी विकास की योजनाएं जो है यहाँ पे पूरी बयार में, कितना जोश, कितना उत्साह?
ये उत्साह इतना ज़्यादा है और आज तो इतना ज़्यादा उत्साह है कि अभी महाशिवरात्रि का पर्व बीता और हमारे सांसद, हमारे देश के यशस्वी प्रधानमंत्री माननीय नरेंद्र मोदी जी आज हम सबके बीच में रहेंगे। तो बाबा विश्वनाथ नगरी में हमारा प्रधानमंत्री है, इससे बड़ी बात कोई नहीं है, क्योंकि हम काशी के समस्त शिव भक्तों ने भरी हुंकार, अब की बार 400।
देखिए, नारों के साथ जो है पूरा गूंज उठा है। काशी है, वाराणसी है, यहाँ पे भोलेनाथ की नगरी है। पीएम नरेंद्र मोदी जब भी आते हैं अपने जनता का स्वागत स्वीकार करते हैं, अभिनंदन स्वीकार करते हैं और इसके साथ साथ काशीवासी अपना वोट के तौर पर स्नेह और प्यार निछावर करते हैं, देते हैं। वाराणसी से शैलेंद्र सिंह।
सपा के गढ़ आजमगढ़ में आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का चौथी बार आगमन हो रहा है। प्रधानमंत्री दो बार लोकसभा के चुनावी जनसभा और एक बार पूर्वांचल एक्सप्रेसवे के शिलान्यास के अवसर पर आए थे। इस बार तो लोकसभा चुनाव 2024 के आजमगढ़ से पूर्वांचल ही नहीं, देश के कई जिलों में मतदाताओं को विकास परियोजनाओं के लोकार्पण और शिलान्यास को उपहार देकर विकास गति से साधेंगे। आपको बता दें कि pmmodi एक विशाल जनसभा को भी संबोधित करेंगे। वहीं आजमगढ़ से कई हवाई अड्डों का लोकार्पण और शिलान्यास भी करेंगे। pmmodi 8 राज्यों को 782 परियोजनाओं की सौगात भी आज के दौरे में देंगे। मुख्यमंत्री yogiadityanath आज 3 जिले के दौरे पर हैं। deoria, kushinagar और gorakhpur के दौरे पर आज सीएम योगी हैं, जहां kushinagar में सीएम योगी गौतम बुद्ध कृषि और प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय की आधारशिला रखेंगे। इसके अलावा सीएम यहां से 2134 करोड़ की 483 योजनाओं का लोकार्पण और शिलान्यास करेंगे। साथ ही सीएम योगी रामाभार स्तूप के पास 435 की लागत से महात्मा बुद्ध कृषि और प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय की नींव रखेंगे। तो करोड़ों की ये परियोजनाओं की सौगात आज 3 जिलों को मिलने वाली है। यहाँ विभिन्न विभागों के स्टॉल और प्रदर्शनी भी सजेंगे। इस दौरान कृषि योजनाओं से लाभान्वित प्रगतिशील किसानों को सम्मानित भी किया जाएगा। वहीं सीएम योगी deoria में 600 करोड़ से ज्यादा की परियोजनाओं का शिलान्यास और लोकार्पण करेंगे। इसके बाद शाम को सीएम योगी gorakhpur पहुंचेंगे, जहां gorakhpur में 482 करोड़ की 253 परियोजनाओं का लोकार्पण और शिलान्यास करेंगे। एक तरफ लोकसभा चुनाव नजदीक है तो वहीं त्योहारों को देखते हुए जिले के सभी अपराधियों को गिरफ्तार करने का अभियान चलाया जा रहा है प्रशासन की ओर से। बता दें कि थाना सदर बाजार और आबकारी विभाग मुखबिर की सूचना पर समय शक्ति धाम कॉलोनी औरंगाबाद से 2 अभियुक्त अमित कुमार और चुन्नू चौधरी गिरफ्तार कर जेल भेजे गए हैं। वहीं थाना सदर पुलिस और आबकारी विभाग ने बड़ी कार्रवाई करते हुए लगभग 3130 लीटर मिश्रित शराब को बरामद किया है और आरोपियों को जेल भेज दिया है।
और एएसपी मथुरा के नेतृत्व में स्वाट टीम, सदर थाने टीम और आबकारी टीम के ज्वाइंट एफर्ट से एक बड़ी कामयाबी मिली है, जिसमें 3130 लीटर अपमिश्रित शराब रेक्टिफाइड स्पिरिट जो है वो बरामद की है और दो अभियुक्त इसमें पकड़े गए हैं, जिनके नाम चुन्नू चौधरी और अमित हैं। चुन्नू चौधरी जो है वो एक ढाबा संचालक है और अमित जो है उसका साथी है। इन लोगों की जो मोडस ऑपरेंडी के बारे में पता किया गया तो ये तथ्य सामने आए कि डिस्टिलरी से जो इथेनॉल की सप्लाई डिपोज में होती है, जहाँ पे ब्लेंडिंग की जाती है पेट्रोल के साथ इथेनॉल की, उसके लिए जो सप्लाई आती है उनको विभिन्न ढाबों पे रोक के ड्राइवर के साथ मिली भगत के साथ ये छोटे छोटे क्वांटिटी में उसमें से निकाल लेते हैं और फिर इकट्ठा करके इसको डाइल्यूट करके शराब के रूप में इनका बेचने का इस्तेमाल की योजना थी, परंतु ये पूरी पूरी खेप इनकी पकड़ ली गई है। जैसा मैंने बताया, ये दो अभियुक्त गिरफ्तार करके जेल भेजे जा रहे हैं।
यूपी के फिरोजाबाद में एक हैरान कर देने वाला मामला सामने आया है। यहाँ एक 9 वर्ष का बच्चा जो सेकेंड क्लास का छात्र लंच के बाद फील्ड में खेल रहा था और अचानक चलते चलते जमीन पर गिर गया और उसकी मौत हो गई। लेकिन स्कूल में खेल रहे सभी छात्राओं ने इसकी जानकारी स्कूल के प्रबंधक को दी, तो तुरंत स्कूल का प्रबंधन से फिरोजाबाद के सारी ट्रॉमा सेंटर लेके पहुंचे, जहां डॉक्टरों ने उसे मृत घोषित कर दिया। बच्चे की मौत से खबर जब परिजनों को लगी तो बच्चे भी ट्रॉमा सेंटर पहुंच गए और चीख पुकार मच गई। आपको बता दें कि फिरोजाबाद में हंसवानी इंटर कॉलेज का ये पूरा मामला बताया जा रहा है।
जी, हमारे कॉलेज का एक बच्चा है, वो अकस्मात अपने आप ही चलते चलते गिर गया और बेहोशी की हालत में आया। हम तुरंत प्राइवेट ट्रॉमा सेंटर लेके आए और वहाँ आके डॉक्टर ने उसको मृत घोषित कर दिया है। अकस्मात पता नहीं क्या हुआ उसको, अकस्मात खुद ही गिर पड़ा, वैसे कोई दिक्कत नहीं थी, प्लेन जगह पे गिरा है, ऐसी किसी ऊंची नीचे जगह पे नहीं गिरा, समतल जगह पे गिरा है। अकस्मात बताया जा रहा है कि शायद अटैक के लक्षण भी हो सकते हैं। जी, सीसीटीवी लगे हुए हैं।
मथुरा के मांझा में यमुना एक्सप्रेसवे में जाबरा टोल प्लाजा पर कार सवारों का टोल कर्मी के साथ मारपीट का मामला सामने आया है। आपको बता दें कि टोल प्लाजा पर लगे हुए सीसीटीवी कैमरों में मारपीट का वीडियो कैद हो गया है। वहीं घायल टोल कर्मी शिकायत लेकर आरोपियों के खिलाफ रिपोर्ट दर्ज करवाई है। आपको बता दें कि टोल कर्मी का आरोप है कि कार सवार टोल फ्री कराना चाहते थे, इसी बात को लेकर विवाद हो गया, जिसकी जांच पड़ताल में पुलिस जुट गई है।
समस्या ये इसको लड़के के साथ में टोल पर मारपीट कर गए गाड़ी वाले दो।
क्या नाम है इनका?
इनका नाम महेश कुमार है।
कहाँ के रहने वाले हैं?
ये है मथनागढ़ी के रहने वाले।
अच्छा, तो फिर ये टोल पे क्या काम करते हैं?
टोल पे का काम कर रहे थे और इन्होंने उनसे गाड़ी वाले से पैसे मांगे, पैसे दे दो जी गाड़ी के फास्टैग था नहीं उसकी गाड़ी पे, तो उन्होंने कहा फास्टैग लगा लो।
हाँ।
वो बोले फास्टैग तो है नहीं हमारे पास, हमारी गाड़ी पे गुजर लिख रहा है, हम कहीं टोल देते नहीं, हमने आज तक कभी टोल दिया है। तो उन्होंने कहा टोल देना पड़ेगा। वो गाड़ी आगे खड़ी करके और फिर बाद में आए इनसे मारपीट करने के लिए।
अच्छा, बूथ में ही मारपीट की है?
हाँ, बूथ में मारपीट की है, बाकायदा रिकॉर्डिंग है।
जौनपुर के गौराबाद शाहपुर थाना क्षेत्र के खेराकत तिराहे पर तेज रफ्तार ट्रक बरकरार होकर टक्कर हो गई। आपको बता दें कि घटना में कार सवार मौके पर 7 लोगों की मौत हो गई, वहीं 2 लोग घायल हो गए। घटना के बाद मौके पर चीख पुकार मची हुई है। वहीं मौके पर पहुंचे स्थानीय लोगों ने फिलहाल घायलों को जिला अस्पताल भिजवाया है। घटना के बाद ट्रक चालक व खलासी मौके से ट्रक छोड़कर फरार हो गए। सूचना पर पहुंची पुलिस ने सभी के शव को पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है। वहीं पुलिस मामले की जांच पड़ताल में जुट गई है।
सीतामढ़ी बिहार का एक परिवार शादी हेतु लड़की देखने के लिए इलाहाबाद जा रहे थे कि जनपद जौनपुर में प्रसाद तिराहे के पास कार की ट्रक से टक्कर हो गई। उस कार में 9 लोग सवार थे, जिन्हें इलाज हेतु जिला चिकित्सालय भेजा गया। इलाज के दौरान 6 लोगों की मृत्यु हो गई। 3 को बनारस BHU इलाज हेतु रेफर किया गया। एक बच्चा जो बनारस इलाज हेतु गया था वो भी एक्सपायर कर गया। इस तरह मृतकों की संख्या 7 हो गई है। अभियोग दर्ज कर विधिक कार्रवाई की जा रही है।
जिला उद्योग प्रोत्साहन एवं उद्यम विकास केंद्र पर जिला उद्योग विभाग द्वारा उत्तर प्रदेश सरकार के एक जनपद एक उत्पाद की scheme के अनुसार प्रशिक्षण और टूल किट योजना के अंतर्गत पोशाक से संबंधित ट्रेंड में 10 दिवसीय प्रशिक्षण दिया जा रहा है। प्रशिक्षण के दौरान महिलाओं को टूल किट, सिलाई मशीन वितरित की गई है। प्रशिक्षण योजना ऑडियो मार्जिन मनी scheme के अनुसार कोई भी व्यक्ति रोजगार स्थापित करने के लिए बैंक से लोन लेता है तो उसे 20% से 25% तक सब्सिडी मिलेगी। इसी के साथ ही केंद्र सरकार की योजना के अंतर्गत प्रधानमंत्री रोजगार सृजन योजना में 15 से लेकर 35% तक सब्सिडी उपलब्ध कराई जा रही है।
ये प्रदेश सरकार की एक जनपद एक उत्पाद प्रशिक्षण एवं टूल किट योजना के अंतर्गत पोशाक से संबंधित ट्रेड में इनको प्रशिक्षण कराया गया 10 दिवसीय। उसके बाद में अब इनको उन्नत किस्म की टूल किट उपलब्ध कराई जा रही है।
ये सर कब से वितरित चल रहा है किटों का?
ये हमने 7 तारीख से शुरुआत की है और
और कब तक चलेगा सर वितरित किटों का?
ये लगभग समाप्त होने वाला है।
मथुरा के बीएससी कॉलेज में मथुरा नगर निगम द्वारा डोर टू डोर कचरा कलेक्शन कार्यक्रम आयोजित किया गया, जिसमें बताया जा रहा है कि एक कंपनी नेचुरल ग्रीन के सहयोग से 7 गाड़ियों को अपने अधीन करके वार्डों में डोर टू डोर कचरा कलेक्शन किया जा रहा है। आपको बता दें कि वहीं महापौर विनोद अग्रवाल ने कहा कि हमारे नगर निगम के अंदरूनी क्षेत्रों में सफाई नहीं हो पा रही थी, जिसमें नगर निगम की क्षमता लगभग 200 टन कूड़ा उठाने की थी, लेकिन कूड़ा लगभग 350 टन निकलता था। वहीं इस कंपनी को टेंडर देने के बाद अच्छे से सफाई हो पाएगी और इस विषय पर नगर निगम के महापौर विनोद अग्रवाल और नगर आयुक्त शशांक चौधरी ने जानकारी देते हुए कई अन्य बातें भी बताई हैं।
देखिए, पूरे नगर निगम मथुरा में, मथुरा वृंदावन में सफाई को लेकर के हमने नया एक व्यवस्था लागू की गई है, जिसके अंतर्गत एक कंपनी के माध्यम से नगर निगम पूरे शहर में सफाई कराएगा, जिसमें पर टनेज बेसिस जितना कूड़ा वो कलेक्ट करेंगे उतना उनको निगम की ओर से फंड दिया जाए। इसमें सारी गाड़ियाँ, उनका ईंधन, सारी व्यवस्था सब कंपनी को करनी होगी। सारी गाड़ियों पे जीपीएस होगा, जीपीएस हर गली तक जाए इसकी व्यवस्था की गई है और बीट मैप बनाए गए हैं और पूरा मॉनिटरिंग इस प्रकार से की गई है। और एक सिटीजन्स ऐप भी जल्दी लॉन्च किया जाएगा, जिसमें ऐप के माध्यम से लोग शिकायत भी कर सकते हैं और बेहतर सर्विसेज भी पा सकते हैं।
डोर टू डोर कूड़ा कलेक्शन के लिए हमने एक टेंडर किया है जो कि क्वांटिटी बेस पर आधारित है और हमारा इस टेंडर के माध्यम से लक्ष्य ये है कि जो हमारे नगर निगम के अंदरूनी क्षेत्रों में सफाई की कमी रहती थी, क्योंकि हमारे पास गाड़ियों की कमी थी, लगभग 120 गाड़ियां हमारे पास थी डोर टू डोर कूड़ा कलेक्शन की। संसाधनों की कमी के चलते और क्योंकि यहाँ देश विदेश से करोड़ों श्रद्धालु आते हैं और जब उनका फीडबैक यहाँ को लेकर उत्कृष्ट नहीं होता है तो हमें उस बात की तकलीफ भी रहती है। और इसके समाधान के लिए हमने एक टेंडर नेचर ग्रीन कंपनी को ऑनलाइन के माध्यम से पूरे फुल कंपटीशन के माध्यम से किया और लगभग 16 से 22 रुपये प्रति टन इसका चार्ज है। जितना कूड़ा वह उठाएंगे उसका उनको पेमेंट किया।
यूपी की खबरों में इतना ही। देश और दुनिया की तमाम बड़ी और अहम खबरों के लिए आप देखते रहें Prime Tv.